इस कहानी के शुरू में जब एक बच्ची आसमान में पतंग उड़ा रही थी, तभी उसे आसमान में उड़ता हुआ ग्रीन ड्रैगन नजर आता है, जिसके बारे में वो अपनी मॉम को भी बताती है। पर क्योंकि वो फोन में बिजी थी, इसीलिए उसकी बातों पे ध्यान नहीं देती। इस ड्रैगन पे सवार थी ग्रीन कलर की क्रिएचर Ogglies, जो कचरे पे रहा करते थे और कचरा ही खाते थे। उन्हें जैसे ही ये मालूम हुआ कि शहर में बहुत कचरा है, तो वो अपने ड्रैगन में बैठकर यहाँ आ गए। इतने सारे कचरे को देखकर Ogglies की तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा था, जबकि दूसरी तरफ शहर वाले अपने शहर के इस कचरे से बहुत परेशान थे। हर जगह बदबू फैली हुई थी, इसीलिए उनके शहर में दूसरे लोगों ने भी आना बंद कर दिया था। इसीलिए शहर के सारे पार्क्स और सारे रेस्टोरेंट्स लॉस पे जा रहे थे। शहर के मेयर भी इस सारी सिचुएशन की वजह से काफ़ी परेशान थे, इसीलिए उनका बेटा Max अपने प्रोफेसर के साथ मिलकर इन सारी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के लिए एक मशीन बना रहा था। वो लोग कचरे को ख़त्म करने वाली मशीन बना रहे थे। Max को अब उसकी फ्रेंड की कॉल आती है, जो उसे कचरे के ढेर के पास बुला रही है, जहां वो और प्रोफेसर पहले ही जा रहे हैं। ये लोग वहां पर पहली मर्तबा अपनी मशीन का एक्सपेरिमेंट करने वाले थे, पर Max की मॉम ने तो उसे म्यूजिक प्ले करने का कहा हुआ था। वो अपनी मॉम से बहाना करते हुए घर से बाहर निकल आता है और उसकी मॉम उसके डैड के यानी मेयर के ऑफिस चली जाती है। मेयर जो कि शहर की कंडीशन को लेकर बहुत ज्यादा परेशान थे, उन्हें कुछ नहीं समझ आ रहा था कि ऐसा कौन सा स्टेप लिया जाए कि उनका शहर पहले जैसा हो जाए। उनकी इस परेशानी को देखकर उनकी वाइफ उन्हें दो दिन की छुट्टियों पे भेज देती हैं और उनके पीछे बन जाती हैं खुद कुछ दिनों के लिए इस शहर की मेयर, जहां उनसे मिलने के लिए एक बिल्डर आता है। बिल्डर के पास शहर को अच्छा बनाने का एक प्लान था। वो शहर के सारे कचरे को उठाकर कचरे की जगह एक नया मॉल बनाना चाहता था, जिसको देखने के लिए उनके शहर में और भी ज्यादा लोग आते और उनके शहर को काफी फायदा होता। मिसेस मेयर को बिल्डर का ये आइडिया काफी पसंद आया था। जबकि दूसरी तरफ कचरे के ढेर के पास अब हम Max को देख रहे थे। यहाँ Max की नजर ग्रीन कलर की उन क्रिएचर्स पे पड़ती है जिन्हें Ogglies कहते हैं। उन्हें देखकर वो बहुत ही ज्यादा शौक हो चुका था। Ogglies बड़े मजे से इस कचरे के अंदर बैठे थे। वो सामने देखता है जहाँ उसके प्रोफेसर अब कचरे को खत्म करने वाली मशीन को ऑन ही करने वाले थे। अगर वो मशीन ऑन कर देते तो कचरे के साथ Ogglies भी मशीन के अंदर जाकर खत्म हो जाते। वो दूर था, इसीलिए फौरन वो अपनी फ्रेंड को कॉल करके मशीन को बंद करने को कहता है। लेकिन इससे पहले कि ये लोग मशीन बंद कर दे, Ogglies की ग्रैंड माँ उस मशीन की नजर हो जाती है। ये देखकर सभी Ogglies परेशान हो चुके थे। प्रोफेसर तो इन क्रिएचर्स को देखकर पहले ही परेशान थे। Ogglies अपनी ग्रैंड माँ को बचाने के लिए जल्दी से प्रोफेसर की मशीन उठाकर उसको जोर जोर से हिलाते हैं, जिसकी वजह से फाइनली उनकी ग्रैंड माँ बाहर निकल चुकी थी। Ogglies का इस शहर में होना बहुत बड़ी बात थी। Max को लगता है कि उसे ये बात अपने डैड को यानी मेयर को बतानी चाहिए। जब वो उनके ऑफिस आता है तो वहाँ उसकी डैड की जगह उसकी मॉम थी जो उसे डांट रही थी कचरे के ढेर पर जाने के लिए। अपनी मॉम के टेबल के ऊपर रखे हुए एक प्रोजेक्ट फाइल को देखकर उसे ये भी समझ आ जाती है कि उसकी मॉम कचरे के ढेर को खत्म कर कर यहाँ पे मॉल बनाने का सोच रही है। वैसे तो ये एक अच्छा प्लान था, लेकिन अब क्योंकि उस जगह पर Ogglies रहने के लिए आ गए थे, ऐसे में कचरे का ढेर खत्म होने पर उनका घर भी खत्म हो जाता। और यही सोचकर Max दुखी हो जाता है। Max घर आते ही अपनी फ्रेंड को कॉल करता है और उसे सारी बात बताता है कि कैसे उसकी मॉम कचरे के ढेर की जगह एक मॉल बनाना चाहती है। इन दोनों को लगता है कि Ogglies की जान बचाने के लिए उन्हें ये बात Ogglies को बतानी चाहिए। ये लोग जब Ogglies के पास जाते हैं तो Ogglies इन्हें ज्यादा लिफ्ट ही नहीं करवाते, ना ही इनकी बातों पे ध्यान देते हैं, बल्कि अपने ड्रैगन पे बैठकर सैर करने लग जाते हैं। यहाँ आप खड़े रह गए थे Ogglies के बच्चे, जिन्हें Max अपनी मॉम के प्लान के बारे में बताता है। Ogglies का घर बचाने के लिए उन्हें किसी न किसी तरह इस प्लान को रोकना था। Max अपनी मॉम को तो कुछ नहीं कह सकता था, हाँ अलबत्ता ये लोग उस बिल्डर से बात कर सकते थे जिसने मिसेस मेयर को ये सारा प्लान प्रपोज किया था। यही हमें उस बिल्डर को दिखाया जाता है जो अपने आदमियों को कह रहा था कि मैंने मिस मेयर को अच्छा बेवकूफ बनाया, मॉल बनाने के लिए उनसे पैसे भी ले लिए और कचरा खत्म करने की उनसे बात भी नहीं की। मैं तो बस उस कचरे को उठाकर कहीं और फेंक दूंगा और वहाँ मॉल बनाकर बहुत पैसे कमाऊंगा। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि बाकी सारे Ogglies अपने ग्रीन ड्रैगन पर बैठकर शहर में आ चुके थे और आते ही उन्होंने शहर का सारा कूड़ा खाना शुरू कर दिया था। इस गंद को खाता देखकर सभी लोग उनसे घिन करते हैं, उन्हें बुरा समझकर उनसे डरते हुए छुप जाते हैं। खैर Ogglies अपना काम करके अपने घर यानी कचरे के ढेर पर वापस आ चुके थे। अगले दिन जब बिल्डर इस जगह को कचरे से खाली करने के लिए आया तो Ogglies को देखकर उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ चुका था। उसे तो यहाँ पे मॉल बनाना था। Ogglies को लगा कि ये बिल्डर उनसे दोस्ती करने के लिए आया है, वो उसे खाने का भी पूछती है, लेकिन बिल्डर इन Ogglies के साथ बहुत ही बुरा सलूक करता है और उन्हें धमकी देते हुए यहाँ से चला जाता है कि अगर कुछ ही दिनों में तुमने जगह खाली नहीं की तो मैं तुम सबको खत्म कर दूंगा। यहाँ हम देखते हैं कि Max और Ogglies के बच्चे भी आ चुके थे जो इन सबको बताते हैं कि ये बिल्डर जल्द ही इस जगह पर एक बड़ा मॉल बनाना चाहता है, यहाँ से सारा कचरा उठा दिया जाएगा और आप लोगों को ये जगह छोड़नी पड़ेगी। जो बात सुनकर ये Ogglies काफी दुखी हो चुके थे। यहाँ बिल्डर भी Ogglies वाली सारी बात आकर मिस मेयर को बता चुका था। वो कहता है कि ग्रीन कलर की अजीबो गरीब क्रिएचर उस कचरे के ढेर में रहने लगी हैं और अगर आपको इस शहर को बेहतर बनाना है तो इन ग्रीन क्रिएचर्स को अपने शहर से निकालना पड़ेगा। किसी को अपने शहर से निकाल देना कितनी अजीब बात थी। ये सोचते हुए ही मिसेस मेयर के सर में दर्द हो चुका था। वो Max के प्रोफेसर डॉक्टर से अपने लिए सर दर्द की दवा मंगवाती हैं और गलती से प्रोफेसर मिसेस मेयर को सर दर्द की दवा की जगह Ogglies बनाने वाला सीरम दे देते हैं। सीन कट होकर हमें Ogglies को दिखाया जाता है जो सभी ये जगह छोड़ने की वजह से काफी परेशान है। उन्हें काफी अरसे बाद इतना अच्छा ठिकाना मिला था और अब पता नहीं क्या होने वाला था। यहाँ मिसेस मेयर जिन्होंने Ogglies वाला वो सीरम पी लिया था, कुछ ही देर बाद दिखाया जाता है कि थोड़ी थोड़ी तब्दीलियां होने के बाद अचानक से वो एक ऑगली में बदल गई थी, जिनको Max भी देख लेता है। Max उन्हें देखकर बुरी तरह डर चुका था और ऑगली बनी उसकी मॉम फौरन से यहाँ से भागकर कचरे के ढेर की तरफ चली गई थी, क्योंकि कचरे में रहना और कचरा खाना तो उनकी नेचर थी। Max भी अपनी मॉम का पीछा करते हुए कचरे के ढेर तक आ चुका था, जहाँ वो ये देखकर हैरान परेशान हो जाता है कि उसकी मॉम बहुत शौक से बहुत ज्यादा ज्यादा कचरा खा रही थी। यहीं उसकी नजर बिल्डर पर भी पड़ती है जो Ogglies को खत्म करने के लिए इस कचरे के ढेर में बॉम्ब लगा रहा था। यहाँ दिखाया जाता है कि वक्त के साथ साथ Max की मॉम पर यानी मिसेस मेयर पर ऑगली सीरम का असर भी खत्म होता जा रहा था यही दोबारा उनसे बिल्डर मिलने के लिए आता है, जिसने उनसे Ogglies के बारे में ही कोई बात की थी। अब क्योंकि मिसेस मेयर भी अच्छी थी, वो Ogglies को यहाँ से बाहर नहीं निकालना चाहती थी। वो अब कोई दरमियानी रास्ता निकालने के लिए शहर के लोगों की Ogglies के साथ मीटिंग फिक्स करती हैं, जहां शहर के लोग Ogglies को एक्सेप्ट करना तो दूर, उनको देखना भी गवारा नहीं कर रहे थे, क्योंकि Ogglies बहुत ज्यादा गंदे और बदबूदार थे। साथ ही उनके ऊपर मक्खियां भी उड़ रही थी। शहर वालों का Ogglies के लिए ये बिहेवियर देखकर मिसेस मेयर को दोबारा सर में दर्द होने लगता है और वो सर दर्द की दवा की जगह दोबारा Ogglies सीरम पी लेती हैं। और ऐसे सभी लोगों के सामने अचानक से वो Ogli में बदल गई। सब लोगों के सामने मिसेस मेयर का एक Ogli में बदलना, इसका फायदा सबसे ज्यादा बिल्डर उठाता है, जो ये जान गया था कि मिसेस मेयर Ogglies को भी अपने शहर से बाहर नहीं निकालना चाहती और अपने शहर को भी बेहतर बनाना चाहती है। ऐसे में उसका प्लान तो फेल हो रहा था। वो मौके का फायदा उठाते हुए शहर के लोगों को मिसेस मेयर के खिलाफ भड़काने लग जाता है और कहता है, देखो देखो, मिसेस मेयर भी एक Ogli है, इसीलिए तो इन Ogglies का साथ दे रही है। ऐसे तो ये तुम लोग को हमेशा इस घर में ही रखेंगी। इतनी ऊटपटांग की बातें सुनकर इससे पहले कि शहर वाले मिसेस मेयर को कुछ कहते, Ogglies उन्हें बचाने के लिए सामने आ जाते हैं और उन्हें अपने ड्रैगन पे बिठाकर यहाँ से ले जाते हैं। जहाँ पर Max के प्रोफेसर डॉक्टर जो कि इसी मीटिंग के अंदर आए हुए थे, वो ये देख चुके थे कि मिसेस मेयर ने सर दर्द की दवाई की जगह Ogli सीरम पी लिया था और इससे पहले कि काफी देर हो जाती, वो इस सीरम का एंटीडोट लेकर मिसेस मेयर का पीछा करते हैं। यही हमें पता चलता है कि पिछले दिन बिल्डर ने जो कचरे के पास Ogglies का घर खत्म करने के लिए एक बॉम्ब लगाया था, वो बॉम्ब खराब होने की वजह से Ogglies का घर बच चुका था और इसी गुस्से में अब बिल्डर अपने लोगों को लेकर यहाँ तक आता है। वो अपने लोगों से किसी भी तरह इस कचरे को यहाँ से हटाने का हुक्म दे रहा था। इन इंसानों को अपना घर तोड़ते देखकर Ogglies को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अब बिल्डर के इन आदमियों के ऊपर हमला कर देते हैं। इस गुस्से में बिल्डर अब खुद ही क्रेन में बैठकर Ogglies का ये घर यानी इस कचरे को तबाह करने के लिए आगे बढ़ता है और इसी दौरान Max वक्त रहते ही अपनी मॉम यानी मिसेस मेयर को बिल्डर के गलत इरादों के बारे में बता देता है कि कैसे उसने मिसेस मेयर को अपनी बातों में लगा लिया था। वो इस कचरे को कभी खत्म नहीं करने वाला, वो तो बस इस कचरे को उठाकर कहीं और फेंक देगा। बीमारियां और गंदगी वैसे की वैसे रहेगी, वो बस यहाँ मॉल बनाएगा और पैसे कमाएगा। ये सारी बात सुनकर मिसेस मेयर को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, इसीलिए वो अब Ogglies के साथ मिलकर बिल्डर की क्रेन के ऊपर ही हमला कर देती हैं। ये बिल्डर इस हमले से बुरी तरह डर चुका था, वो मशीन से बाहर आ जाता है। इसी दौरान हम देखते हैं कि प्रोफेसर डॉक्टर भी इस जगह पहुंच चुके थे, जिन्होंने मिसेस मेयर के लिए Ogli सीरम का एक एंटीडोट बना लिया था। इसे पीते ही मिसेस मेयर अपने इंसानी रूप में वापस आ चुकी थी। Max के दोस्त अब यहाँ बिल्डर को पकड़वाने के लिए पुलिस को ले आई थी। मिसेस मेयर भी पुलिस से कहते हैं, हाँ इस बुरे आदमी को पकड़ कर ले जाएं। लेकिन ये सब लोग देखते हैं कि बिल्डर तो यहाँ रहा ही नहीं। तभी Ogglies का वो ड्रैगन जिसकी सूंघने की सेंस बहुत तेज थी, वो एक ही मिनट में बिल्डर को सूंघते हुए इस कचरे के ढेर से बाहर निकाल आता है, जिसे पुलिस पकड़ कर ले जाती है। बिल्डर तो पकड़ा गया था, लेकिन अब पता चला है कि Ogglies खुद भी इस जगह नहीं रहना चाहते। वो मिसेस मेयर से कहते हैं कि हम ये बात जान चुके हैं कि इस शहर के लोग हमें बिल्कुल पसंद नहीं करते, इसीलिए हम इस शहर को छोड़ जाएंगे। मिसेस मेयर सभी Ogglies को रोक लेती हैं और बताती हैं कि Max ने यानी उनके बेटे ने उन्हें एक सबसे बेहतरीन आइडिया दिया था, वो ये कि वो लोग Ogglies की ही मदद से इस शहर के कचरे को ख़त्म कर देंगे। ऐसे शहर भी साफ हो जाएगा और Ogglies को भी यहाँ रहने का ठिकाना मिल जाएगा। यह आइडिया Ogglies के साथ साथ शहर वालों को भी पसंद आ जाता है। और इस सब के कुछ दिन बाद हमें दिखाया जाता है कि फाइनली सभी Ogglies ने मिलकर इस शहर का सारा कचरा साफ कर दिया था जो इंसानों ने ही फैलाया हुआ था। ये शहर उनका पहले जैसा खूबसूरत हो चुका था, जहां अब दूसरे शहरों के लोग भी घूमने के लिए इस शहर में वापस आने लगे थे। इस शहर के असली मेयर यानी Max के डैड भी शहर की ये हालत देखकर बहुत खुश होते हैं। Ogglies और शहर के लोगों को एक साथ खुश दिखाते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।